तो दोस्तों फाइनली टाटा स्टील ने भी अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स को डिक्लेयर कर दिया है। नंबर्स किस प्रकार से निकल कर आए हैं और कंपनी ने डिविडेंड को लेकर भी जो अनाउंसमेंट करी है के बारे में भी बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं टाटा स्टील के कंसोलिडेटेड रिजल्ट के बारे में, जहां पर सारे फिगर्स आपको रुपीज इन करोड़ में देखने को मिल रहे हैं। कंपनी ने क्वार्टर थ्री के अंदर सत्तावन हज़ार तीन सौ चौपन करोड़ रुपए की इनकम डिक्लेयर करी है, जो कि लास्ट क्वार्टर के अंदर साठ हज़ार दो सौ छह करोड़ रुपए की थी। यानी कि overall quarter on quarter basis पर कंपनी की इनकम में गिरावट हमें देखने को मिल रही है। और अगर लास्ट ईयर के क्वार्टर थ्री की बात करें तो लास्ट ईयर के क्वार्टर थ्री के अंदर भी कंपनी ने साठ हज़ार आठ सौ बयालीस करोड़ रुपए की टोटल इनकम जनरेट करी थी। यानी कि टाटा स्टील की इनकम के अंदर ईयर ऑन ईयर बेसिस पर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर हमें काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है, ऑलमोस्ट तीन हज़ार करोड़ रुपए की। बात करें इस गिरावट के पीछे की क्या वजह है तो उसे भी हम यहाँ पर एनालिसिस करेंगे, लेकिन उसके पहले हम बात कर लेते हैं टाटा स्टील के प्रॉफिट फॉर द पीरियड के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने जो नेट प्रॉफिट क्वार्टर थ्री के अंदर डिक्लेयर किया है, बहुत ही शॉकिंग रिजल्ट देखने को मिल रहा है, क्योंकि कंपनी ने यहाँ पर प्रॉफिट नहीं बल्कि लॉस डिक्लेयर किया है। जी हाँ दोस्तों, 2500 करोड़ रुपए का लॉस टाटा स्टील ने क्वार्टर थ्री के अंदर डिक्लेयर किया है और ऐसे रिजल्ट की एक्सपेक्टेशंस किसी ने भी नहीं लगाई थी। यही अगर आप देखेंगे तो लास्ट क्वार्टर में यानी कि क्वार्टर टू के अंदर कंपनी बारह सौ सत्तानवे करोड़ रुपए के प्रॉफिट में थी, जो कि इस बार कंपनी बहुत ज़्यादा लॉस में आ चुकी है। और लास्ट ईयर के क्वार्टर थ्री में तो कंपनी नौ हज़ार पाँच सौ अंठानवे करोड़ रुपए के प्रॉफिट में थी। तो ओवरऑल अगर हम इस गिरावट को एनालिसिस करें कि कहां पर कंपनी को इतना ज़्यादा लॉस बियर करना पड़ा है, तो कंपनी के एक्सपेंसेस, जी हाँ दोस्तों, आप देखेंगे कंपनी को इनकम कितनी हुई है सत्तावन हज़ार तीन सौ चौपन करोड़ रुपए की, और उसके सामने कंपनी को जो एक्सपेंसेस है वो है सत्तावन हज़ार एक सौ बहत्तर करोड़ रुपए के, जिसके चलते कंपनी यहां पर बिल्कुल भी प्रॉफिट जनरेट नहीं कर पाई है। और साथ ही साथ कंपनी के टैक्स एक्सपेंसेस भी हटा दें तो कंपनी को अराउंड पच्चीस सौ करोड़ रुपए का यहां पर लॉस हुआ है। तो काफ़ी खराब नतीजे हमें यहाँ पर टाटा स्टील के देखने को मिल रहे हैं। और अगर इसमें हम कंप्रेसिव इनकम को भी अगर एडजस्ट कर दें तो कंपनी का लॉस बढ़कर छः हज़ार एक सौ तीस करोड़ रुपए पर पहुंच गया है। ओवरऑल अर्निंग पर शेयर अगर, अगर आप देखेंगे तो वो भी पूरी तरीके से नेगेटिव में चला गया है। जो ईपीएस लास्ट क्वार्टर तक 1.24 का था वो नेगेटिव 1.82 पर चला गया है, यानी कि कंटिन्यूसली कंपनी काफ़ी ज़्यादा लॉस में हमें देखने को मिल रही है। अब बात कर लेते हैं इनकम में कहां पर गिरावट हुई है। अगर हम टाटा स्टील इंडिया की बात करें तो सबसे बड़ी गिरावट यहीं देखने को मिल रही है। कंपनी की इनकम में यहां पर गिरावट हुई है। टाटा स्टील लॉन्ग प्रोडक्ट्स में तो कंपनी की इनकम में बढ़ोतरी है।
अदर इंडियन ऑपरेशंस की बात करें तो वहाँ पर भी काफ़ी अच्छे नंबर्स हैं, लेकिन अगर हम टाटा स्टील यूरोप की बात करें तो वहाँ पर भी कंपनी के बिजनेस में, कंपनी के इनकम में गिरावट हुई है। साथ ही साथ अदर ट्रेड रिलेटेड ऑपरेशंस देखेंगे वहाँ पर भी गिरावट है। ओवरऑल सभी सेगमेंट में, एक दो सेगमेंट को छोड़ के सभी सेगमेंट में हमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है, जो कि एक मेन रीज़न बनी है टाटा स्टील के अंदर गिरावट का। अब बात कर लेते हैं टाटा स्टील के डेप्ट टू इक्विटी रेशियो के बारे में। तो कंपनी का जो डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है वो भी हमें इंक्रीज होते हुए देखने को मिल रहा है, चूंकि अनदर नेगेटिव ट्रिगर है यहाँ पर 0.63 से 0.65 हो गया है, यानी कि कंपनी का डेप्ट यहाँ पर बढ़ा है, जिसके चलते यहाँ पर आप देख सकते हैं एक और नेगेटिव ट्रिगर हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। चलिए रिजल्ट की बात हो गई, कंपनी के रिजल्ट किस प्रकार से निकल कर आए हैं। रिजल्ट हमें नेगेटिव ही देखने को मिल रहे हैं।